नमश्कार सी नियूस भारत में आपका एक बार फिर से स्वागत है इटा के अवागड खंड विकास अधिकारी अवागड मुहम्मद जाकिर पर जानलेवा हमला के दिवाले एक और आरोपी अमन पर प्रुशासन द्वारा कारेवाई की गई 20 माई को अग्यात हमलावरों ने अवागड बाइपास पर खंड विकास अधिकारी की गाड़ी रोक कर उनके उपर जानलेवा हमला किया था जिलादिकारी प्रेम रंजन सिंग के निरदेश पर एजडियम जलेसर जगमोहन गुपता तहसीलदार राजी फौदार वराजस्व एवं पुलिस टीम द्वारा ग्राम समाज की भूमी पर कबजे को जेसीबी के माध्यम से ध्वस्त कराया घैल खंड विकास सदिकारी द्वारा थाना अवागर में एफाई यार दर्ज करानी के उपरान तीन अवियुक्तों को पुलिस द्वारा गिरपतार किया जा चुका है वही हमले के एक अन्य आरोपी अमन द्वारा किये गए ग्राम समाज की जमीन पर अवैद कबजे को शुक्रवार को प्रिशासन पुलिस टीम ने कारिवाई करते हुए जेसीबी से ध्वस्त कराया साती आरोपी सतेंद्र उद्वारा ग्राम समाच की जमीन पर अवैद मकान बनाये गया था जिसको भी भंगलबार को ध्वस्त कराया जा चुका है सब्सक्राइब कर दो के पास रिवालवर थे या कट्टे थे वारा भूर के से नहीं दिख वाया अच्छा जैसीवी से रास्ता रुकाया आपर तोड़ गाली पर हमला कर दिया उसके से तोड़ यह फिर आदा दूंद लाठिया मेरे उपर बजाएं पथे कि लाठियों से पहचाना है सब्सक्राइब कर दो कि अवागण में वीडियो अवागण के साथ कुछ आराजक तत्व मिस्विहाइब किये राते में रोब करके जीसीवी मसीन लगा कर गाड़ी रोब करके उनके साथ मार्किट की लिए जाली बनाउश किया गया है इसमें अभ्योग पंजि इसमें अभी तक तीन लोग गिरबतार किये जा चुके है और जेसीवी मसीन जट्री जा चुकी है इन तीनों पे भी अभी 25,000 रुपिया का इनाम गोशित कर दिया गया है और इनको भिसिग गिरबतार कर लिया जाएगा इसमें और भी जितने नाम आएंगे उन पे सक सक करवाई की जाएगी और ये रुही त्यादव एन कंपनी पे गुंड़ा एक केनिस्टर के ताथ करवाई की जाएगी ये भी बता दू कि इसने ग्राम समाज की जमीन कबजा कर रखा था दिवाल लगा रखा था प्रसासन ने उसे भी धौत करा दिया है नाली ग मादाता लखन यादो की रिपॉर्ट विलार इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही रेश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे हैं सीनियूस भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपकी हाथ